नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का पहला प्रश्न आज हम करने जा रहे हैं। इस प्रश्न में हमें निकालने थे सार्वगुणनखंड, हमें निकालने थे सार्वगुणनखंड। दूसरा इसका बी भाग है पंद्रह और पच्चीस, हमें पंद्रह और पच्चीस के सार्वगुणनखंड निकालने हैं। तो आपको याद होगा हमने सबसे पहले क्या किया था, सबसे पहले हमने यहाँ लिखा पंद्रह। तो देखना है कि किस किस पहाड़े में पंद्रह आता है। देखो एक के पहाड़े में पंद्रह आता है, एक गुना पंद्रह, हमेशा एक से ही शुरू करना बच्चों। एक के बाद संख्या आती है दो, क्या दो के पहाड़े में पंद्रह आता है? दो साते चौदह, दो आठे सोलह, पंद्रह नहीं आता दो के पहाड़े में, तो दो नहीं लिखना। उसके बाद आ गया तीन, क्या तीन के पहाड़े में पंद्रह आता है? जी हाँ, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पाँचे पंद्रह, तो तीन के पहाड़े में पंद्रह आता है, तो तीन गुना पाँच पंद्रह। इसी प्रकार से चार के पहाड़े में पंद्रह नहीं आता, पाँच के पहाड़े में आता है, पाँच हम लिख चुके हैं। छः के पहाड़े में पंद्रह नहीं आता है, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह। सात के पहाड़े में भी नहीं आता, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह के पहाड़े में पंद्रह नहीं आता। पंद्रह के पहाड़े में आता है, पंद्रह हम ऑलरेडी लिख चुके हैं। इसका मतलब सिर्फ एक, तीन, पाँच और पंद्रह ही ऐसे नंबर हैं जो जिनके पहाड़े में पंद्रह आता है, यानी पंद्रह के गुणनखंड, पंद्रह के गुणनखंड होंगे वो नंबर जिनके पहाड़े में पंद्रह आता है, एक, तीन, पाँच और पंद्रह, ये पंद्रह के गुणनखंड है। अब दूसरा नंबर कौन सा दिया है? पच्चीस, इसको यहाँ लिखते हैं। अब हम पच्चीस के गुणनखंड देखेंगे। देखो सबसे पहले एक से शुरू करेंगे, एक के पहाड़े में तो पच्चीस आता ही है। उसके बाद दो के पहाड़े में नहीं आता, तीन के पहाड़े में तीन सात इक्कीस, तीन आठ चौबीस, तीन नौ सत्ताईस, तो तीन के पहाड़े में भी पच्चीस नहीं आता। चार के पहाड़े में भी नहीं आता, पाँच के पहाड़े में आता है, पाँच पंजे पच्चीस। छः के पहाड़े में भी नहीं आता, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और किसी भी पहाड़े में पच्चीस नहीं आता, सिर्फ पच्चीस के खुद के पहाड़े में आता है, पच्चीस हमने लिख लिया। इनके अलावा और कोई नंबर ऐसा नहीं जिनके पहाड़े में पच्चीस आता हो, यानी पच्चीस का और कोई गुणनखंड नहीं है। तो जो पच्चीस के गुणनखंड हैं उनको हम लिख लेते हैं। तो पच्चीस के गुणनखंड कौन-कौन से होंगे? एक, पाँच, पाँच, तो दो बार नहीं लिखने की ज़रूरत है, एक ही बार लिखना है, और आगे है पच्चीस। ठीक है बच्चों, किसी के बहुत सारे गुणनखंड हो सकते हैं, किसी के शायद दो भी हो सकते हैं, कोई बात नहीं, हमने घबराना नहीं है। अब हमने निकालना क्या है बच्चों? सार्व गुणनखंड। क्या निकालना है? सार्व गुणनखंड। है ना ये आसान काम? मुझे तो यह बहुत सबसे आसान यही लगता है, सार्व गुणनखंड। सार्व का मतलब कॉमन, कॉमन यानी जो दोनों में हो। तो देखो यहाँ भी एक है, यहाँ भी एक है, तो सार्व गुणनखंड होगा एक। यहाँ तीन है लेकिन यहाँ तीन नहीं है, तो यह तीन सार्व नहीं है। यहाँ पाँच है, यहाँ भी पाँच है, इन दोनों को सर्कल कर दो। ये सर्कल आप लिखोगे आप पेन से, लेकिन सर्कल करोगे पेंसिल से।
पाँच और पाँच दोनों में है तो पाँच, ऊपर पंद्रह है नीचे नहीं है, नीचे पच्चीस है ऊपर नहीं है, यानी ये दोनों सार्व नहीं है। इसका मतलब सिर्फ दो ही गुणनखंड सार्व आए हैं। कौन-कौन से? एक और पाँच। इसका अर्थ ये है कि पंद्रह और पच्चीस ये दोनों सिर्फ एक और पाँच इन दोनों पहाड़ों में ही आते हैं। इन दोनों के सिर्फ दो ही सार्वगुणनखंड हैं, एक और पाँच। तो ये हमने कर दिया। मैंने स्केच पेन से किया, आपने ब्लू पेन से करना है, लेकिन जो सर्कल्स करने हैं वो आपने पेंसिल से करने हैं। आशा करता हूँ ये आपको अच्छे से आ गया होगा। बाकी भागों के लिए आप मेरे बाकी वीडियोस देख सकते हैं। धन्यवाद।